हाँ यार व्हाट्सअप, ट्वेल्थ के बोर्ड एग्ज़ाम सारे ख़त्म हो चुके हैं और अब हमको अपने स्कूल के बाद कॉलेज में जाना है। तो उसका प्रोसेस पूरा क्या रहने वाला है, हम कैसे कैसे एडमिशन लेने लेने वाले हैं हमारे बोर्ड के एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद, उस बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं बहुत अच्छे तरीके से। Board Exams होने के बाद अब आपके पास दो तरीके हैं, या तो आप अपने बोर्ड के रिजल्ट के बेसिस पे एडमिशन लें या फिर एक एंट्रेंस एग्जाम दे के आप एडमिशन लें। बोर्ड के रिजल्ट्स के बेसिस पे जैसे कि आप प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले सकते हैं। पिछले साल तक दिल्ली यूनिवर्सिटी में भी होता था कि आप बोर्ड का रिजल्ट लगा के परसेंटेज के बेस पे कट ऑफ निकलती थी और आप उसमें एडमिशन ले पाते थे। लेकिन इस बार DU का भी एंट्रेंस एग्जाम होगा, ठीक है। इसी तरीके से अगर आप btech, MBBS and all इन सब चीज़ों में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको इनके एंट्रेंस देने होंगे। जेईई मेन हो गया हमारा, एमबीबीएस के लिए हमारा नीट हो गया, उस टाइप से सारे के सारे एंट्रेंस एग्जाम होंगे। अब होता क्या है एक्चुअली में, ध्यान से सुनिए, मैंने आपको पूरी एक समरी दे दी है। Board Exams होने के बाद अब आपका बोर्ड का रिजल्ट आएगा। अब बोर्ड के रिजल्ट के अंदर अगर आपके 60% से ऊपर ऊपर मार्क्स हैं तब तो आप सेफ साइड में, तब तो आप हर चीज़ के लिए एलिजिबल है। क्योंकि क्या है ना, अगर आपका कोई एंट्रेंस एग्जाम क्लियर हो जाता है, किसी कॉलेज में नाम आ जाता है, वो कैसे आएगा भी मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, ये बात आपको कैसे पता, ठीक है ना। अगर मान लेते हैं आपका एंट्रेंस क्लियर हो गया और उसके बाद आपका किसी कॉलेज में भी नाम आ गया, कई बार क्या होता है बच्चों का तब भी एडमिशन नहीं हो पाता है। क्यों? क्योंकि एक क्राइटेरिया होता है, एलिजिबिलिटी होती है जो कि हर कॉलेज हर यूनिवर्सिटी लगाती है। यूनिवर्सिटी और कॉलेज क्या है मैं समझा देता हूँ। जैसे हमारा सीबीएसई बोर्ड था, सीबीएसई बोर्ड के अंदर काफी सारे स्कूल्स थे, आपका स्कूल था, मेरा स्कूल था, सभी के स्कूल है। ऐसे आईसीएसई बोर्ड के अंदर कुछ स्कूल आते हैं। इसी तरीके से यूनिवर्सिटी ऐसे सोचो एज अ सीबीएसई, और उसके अंदर बहुत सारे स्कूल जो आते हैं उसको बोलते हैं कॉलेज। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूँ इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी की, तो उसके अंदर कॉलेज आते हैं Bhagwan Parshuram institute of technology, Maharaja Surajmal, Maharaja Agrasen, etcetera etcetera. ऐसी दिल्ली टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी का खाली एक ही कॉलेज है, वही डीटीयू के नाम से, वही उसका कॉलेज। अब आपके बोर्ड के अंदर अगर सिक्सटी परसेंट से ऊपर आपके बन रहे हैं, अगर आप अभी से हिसाब लगा रहे हैं कि आपके सिक्सटी परसेंट से ऊपर बन रहे हैं, तो आप एंट्रेंस के लिए पढ़िए, अच्छे से अपनी तैयारी करिए। ये जनरल के लिए sixty percent, S C S T O B C के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट तक चल जाएगा, ओबीसी भी नहीं एस सी एस टी के लिए, ठीक है यार। अपनी अच्छे से फिर आप एंट्रेंस की तैयारी करिए। अगर आप DU के एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप जेई की तैयारी कर रहे हैं, उनको क्रैक करिए। देन आफ्टर दैट उनका भी रिजल्ट आएगा। इसके बीच में आपके पास कई सारे फ्रॉड कॉल्स आएंगे कि हम आपका एडमिशन करा रहे हैं, इतने पैसे लेके वहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, आपको पहले सबमिट करने पड़ेंगे, काउंसलिंग कर लो, ये कर लो। नहीं यार, कहीं पे नहीं पढ़ना। जब तक एंट्रेंस एग्जाम नहीं हो जाता, उसका रिजल्ट नहीं आ जाता, तब तक कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है। वो सारी फेक कॉल्स हैं, फेक कॉल्स हैं सच्ची में। एक्चुअली होता क्या है, आपका नंबर जो है वो आगे तक सर्कुलेट हो जाता है कहीं पे भी जहाँ पे आप पढ़ रहे हैं, जिनके पास भी नंबर्स होते हैं, या फिर वो उनको डेटाबेस मिल जाता है आपके स्कूल का, आपके इंस्टीट्यूट एंड ऑल का, सबका डेटाबेस मिल जाता है। फिर वो आपको कॉल करते हैं, ठीक है, वो आपको कंफ्यूज करते हैं, इस तरीके से कंफ्यूज करते हैं कि आपको उन पे ही विश्वास करना पड़ेगा। तो ऐसे मत करिए, जब तक रिजल्ट नहीं आ जाता किसी भी चीज़ का तब तक कोई भी कुछ भी नहीं कर सकता। और हर साइट्स पे अपडेट देखते रहिए अपने, जितनी भी जेई की, अगर आप जेई देने वाले हैं तो जेई की साइट पे अपडेट देखिए कब से कब तक क्या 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 चीज़ें चलेंगी। अगर आपके जेई का रिजल्ट आ जाएगा तो उसके बाद एक चीज़ होती है काउंसलिंग। ऐसी अगर DU के एंट्रेंस का रिजल्ट आ जाएगा तो उसके बाद होती है काउंसलिंग। काउंसलिंग क्या है? काउंसलिंग पूरा का पूरा प्रोसेस है जिसके थ्रू आप एक कॉलेज में एडमिशन लेने वाले हैं। ध्यान समझिए, काउंसलिंग ये पूरा प्रोसेस है जिसके थ्रू आप एक कॉलेज के अंदर एडमिशन लेने वाले हैं। उसमें करना क्या होता है, अब जितनी भी हमारी रैंक आई होती है, रैंक आती है हमारी कि टोटल जितने बच्चों ने एग्जाम दिया उनके अंदर हमारा कितना नंबर आया है, उसके बेसिस पे आपको चॉइस फिलिंग करनी पड़ती है कि मुझे पहले ये कॉलेज में ये चीज़ चाहिए, ये कॉलेज में ये चीज़ चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं जेईई मेन के बाद इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी या फिर जैक दिल्ली की, जैक दिल्ली क्या होता है, जैक दिल्ली काउंसलिंग है जिसके थ्रू हमारा D T U, triple I T Delhi, I G D T U W और एन एस यू टी, इनके अंदर अब दिल्ली स्कूल ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप के नाम से भी एक यूनिवर्सिटी आ गई है, उसके अंदर इन पांचों में मेरा एडमिशन होता है। एंड हमारा इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के अंदर उनके सारे कॉलेज में, अगर इनका एग्जाम्पल की जैसे मैं बात कर रहा था कि आपने सबसे ऊपर रखा कि मुझे चाहिए भाई U S I C T की कंप्यूटर साइंस, फिर चाहिए मुझे महाराजा सूरजमल की कंप्यूटर साइंस, फिर चाहिए मुझे अग्रसेन कंप्यूटर साइंस, फिर चाहिए मुझे भारतीय विद्यापीठ की कंप्यूटर साइंस। इस टाइप से जो हमें प्रेफरेंस भरते हैं ना, इसको बोलते हैं चॉइस फिलिंग। ये, ये पूरा का पूरा प्रोसेस आता है हमारे काउंसलिंग के अंदर। अब हमारी रैंक के हिसाब से जो हमको मिल रहा होगा, हमारी प्रेफरेंस में ऊपर होगा, वो हमको मिल जाएगा। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस रहता है, ठीक है, लेकिन ये इससे सबको गुजरना पड़ेगा। लेकिन इससे भी पहले ज़रूरी है कि आप अपने एंट्रेंस की सही से तैयारी करें। मैं भी, मैंने आपको पूरा का पूरा रोड मैप क्लियर कर दिया कि किस किस तरीके से आप अपने स्कूल से कॉलेज की तरफ का रास्ता देखने वाले होंगे। जब आपके स्कूल के Board Exams हो गए, अब आपका रिजल्ट आएगा। रिजल्ट आने के बाद क्या होने वाला है आपका, रिजल्ट आने के बाद आपको एंट्रेंस देना है या फिर रिजल्ट से पहले भी एंट्रेंस हो जाएगा आपका मे बी। तो फिर एंट्रेंस के बाद एंट्रेंस का रिजल्ट आएगा, बोर्ड एग्जाम में 60% से ऊपर है तो आप सेफ साइड में, नहीं तो आपको प्राइवेट यूनिवर्सिटी की तरफ जाना पड़ेगा, ठीक है। देन आफ्टर दैट आपका रिजल्ट आने के बाद, एंट्रेंस के रिजल्ट आने के बाद आपकी काउंसलिंग होगी। काउंसलिंग में आप सेलेक्ट करेंगे आपको कौन सा कॉलेज मिला है। काउंसलिंग का रिजल्ट करीबन 1 से 2 महीने तक हमारी पूरी काउंसलिंग चलती रहती है। देन आफ्टर दैट आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा, आप उसमें एडमिशन लेंगे, देन आप कॉलेज के अंदर आ जाएंगे। आपको सारा का सारा रोड मैप मेरे हिसाब से मैंने क्लियर कर दिया है। बाकी आगे और इससे भी अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेंगी, बेसिक से बिल्कुल उठा रहा हूँ मैं दोबारा से, ताकि लोगों को सारी चीज़ें पता लगती रहे, ठीक है। मिलते हैं बाकी अगली वीडियो में, बाय बाय, थैंक यू.